Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ गाइस। तो मॉर्निंग हो गई है और मॉर्निंग की शुरुआत भी हो गई है अपने किचन के कामों से, घर के कामों से। तो मॉर्निंग सुबह सुबह ऐसे ही होता है और ठंड में तो धीरे धीरे सारे काम हो रहे हैं क्योंकि ठंड से हालत हो रही है ख़राब, इतने कड़कड़ा के ठंड पड़ रहे हैं। और उसके बाद बस नाश्ता वगैरह होने, हो जाने के बाद से वो जो भी वेजिटेबल वगैरह आए थे वो सब मैं धोऊंगी, क्लीन करूँगी, सबको साफ़ करके। ग्रीन लिप्स बहुत सारे आए हैं, जैसे हरा प्याज है, साग वगैरह नहीं, सॉरी साग नहीं, धनिया वगैरह जो भी है ये सब बनाऊँगी, साफ़ करूँगी। तो नाश्ता होने के बाद यही सब मैं करूँगी, उसके बाद से दोपहर का लंच वगैरह बनाऊँगी। तो चलिए इन सबको क्लीन कर लेते हैं। ये भी एक काम ही होता है और इसको नहीं क्लीन करके रखेंगे तो ये ख़राब भी हो जाएगा गाइस। तो इसको मैं ख़राब होने दूँगी नहीं। कल रात में ही हस्बैंड जी लेके आए थे तो इसको मैं ऐसे ही रख दी थी और सोची कल मैं कर लूँगी। तो बस हल्की हल्की धूप भी हुई है और बस इसको मैं कर लूँगी, उसके बाद से खाना वगैरह बनाऊँगी। तो काम तो मतलब ठंड में है ना, पूरे दिन भर काम होते हैं और काम भी ख़त्म नहीं होते, पूरे दिन भर काम होते हैं। तो ठंड का ऐसे ही मौसम होता है क्योंकि ठंड की वजह से धीरे धीरे हम लोग स्लो स्लो थोड़ा काम करते हैं ना। गर्मी में थोड़ा फास्ट फास्ट जल्दी जल्दी सारे काम होते हैं, इस वजह से बहुत टाइम लग जाता है। तो ये हरा प्याज है, इसको मैं अच्छे से क्लीन करके और सबको रैप कर करके रख देती हूँ, ताकि मतलब पेपर में रैप करके इसलिए रखते हैं ताकि जो भी, क्योंकि फ्रिज में नमी हो जाता है और ठंड में तो काफ़ी ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाता है फ्रिज में सामान। तो मैं तो पूरे मतलब चौबीस घंटे में एक ही बार फ्रिज चलाती हूँ, नाइट रात में पूरे रात भर मैं फ्रिज ऑन रखती हूँ और पूरे दिन भर मैं फ्रिज ऑफ रखती हूँ। तो ऐसे करके। और यहाँ पे सोहा धनिया काफ़ी सारा सारा कुछ था, नहीं बनाऊँगी सब ख़राब हो जाएगा, सबको बना बना के डब्बे में स्टोर करके इस तरह से देख सकते हैं ये सोहा है। तो इसको डब्बे में स्टोर करके एक पेपर अंदर डाल दी हूँ, जो भी इसका नमी वगैरह होगा मॉइस्चर वो सब पेपर एब्जॉर्ब करेगा। और धनिया को भी ऐसे ही पेपर में इसको फोल्ड करके उसको भी डब्बे में डाल के ऐसे स्टोर करके रख देती हूँ गाइस। और ये हरा लहसुन है, हरा प्याज, ये सब कुछ मैं ऐसे ही। और ठंड की सब्ज़ी ये संभाल के नहीं रखेंगे तो फिर ख़राब भी बहुत जल्दी हो जाता है। हरा प्याज तो मेरा मतलब फेवरेट है, सच में मुझे बहुत पसंद है। बड़े बड़े जो प्याज है वो मैं कट करके निकाल ले रही हूँ ताकि मैं कुछ भी मैं भी यूज़ कर लूँगी। और जो थोड़े छोटे हैं उसको मैं ऐसे ही स्प्रिंग ऑनियन को ऐसे फोल्ड करके और फ्रिज में रख दूँगी। तो इसे काफ़ी दिन तक चल जाता है मेरा, हफ्ता से दस दिन आराम से चल जाता है, ख़राब नहीं होता है सच में। आप लोग भी ऐसे करके रखिएगा। ये हरा लहसुन है, इसको भी फोल्ड करके रख दूँगी। तो सारे काम जो है निपट गए हैं, थोड़े से मेथी भी थे वो भी बना लेते हैं। उसके बाद से क्लीन वगैरह यहाँ पे करके और फिर किचन में चलते हैं।
सो गाइस आज दोपहर के लंच में मैं बना रही हूँ चिकन और मटर पुलाव बनाऊँगी। तो आप लोग हमेशा सोचते होंगे, ज़्यादातर मैं हमेशा चिकन ही बनाती हूँ। जी हाँ बच्चे लोग मेरे मतलब चिकन ही पसंद है ज़्यादातर तो इसीलिए और इसको चिकन को मैं आज फ्राई करके बना रही हूँ अलग से और दूसरे दूसरे कढ़ाई में मैं मसाला रेडी कर रही हूँ साइड में। तो घी में इसको फ्राई कर रही हूँ और नमक और हल्दी डाल के। देखिए हमारा चिकन बन के रेडी हो गया है और साथ में इधर मटर पुलाव भी बस भून रही हूँ, चावल मटर वगैरह डाल के और इसको अच्छे से भून के पाँच मिनट तक ऑयल में, उसके बाद इसमें गर्म पानी ऐड करके फिर एक सीटी लगाने तक, एक सीटी आने तक इसको पका लेंगे। तो हमारा मटर पुलाव और चिकन बन के दोपहर का लंच कुछ ये था। तो इस तरह से रेसिपी बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ तो इसीलिए कोई आप लोग भी बोर हो जाएँगे। और शाम के टाइम में हस्बैंड जी कल ही से मुझे मोमोज़ खाने का बहुत दिल था, आप लोगों को बताई भी थी, मैं मैगी बनाई थी। तो देखिए आज अचानक वो लेके आ गए तो और इतनी ज़्यादा स्पाइसी थी ना, फुल मतलब क्या ही बताऊँ मतलब इतना आप एक खाएँगे ना तो फिर कहेंगे कि दोबारा खाऊँगे, खाएँगे ही नहीं, पर मुझे बहुत अच्छा लगा। और मुझे इस तरह की फुल स्पाइसी मोमोज जो आता है ना, वो मुझे बहुत पसंद आता, बहुत ज़्यादा तीखी थी मतलब बता ही नहीं सकती हूँ। कहते हैं नहीं कान से धुआँ निकल जाएगा, उस टाइप का ये मोमोज़ था। तो काफ़ी मज़ा आया और काफ़ी गर्म भी था। और रात के डिनर में मैं साग बॉईल करके कल ही रख दी थी तो कुछ काम करके रख दो फ्रिज में तो इस तरह से आपका बहुत ही जल्दी से सब कुछ खाना वगैरह जो भी बन जाता, साग बॉयल था। बस मैं तड़का लगा दी हूँ सिंपल तरीके से। और बस यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ मेथी के पराठे तो आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ। साग का मैं रेसिपी शेयर नहीं की हूँ, सिंपल तड़के लगा के आप जैसा भी तड़का लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। जो भी चीज़ें मुझे चाहिए वो सब मैं निकाल ले रही हूँ डब्बे से। और इस तरह से सारी चीज़ें मैं स्टोर करके रखती हूँ गाइस। धनिया ये पहले का जो आज मैं बनाई वो नहीं है ये। और यहाँ पे हरा लहसुन, धन, हरा धनिया और एक मिर्ची ली हूँ। तीखा नहीं ज़्यादा बनाऊँगी क्योंकि बच्चे नहीं खाएँगे तो इस वजह से तो एक मिर्ची इनफ होगा, ज़्यादा तीखा हो जाएगा तो फिर मेरा छोटा वाला जो बेबी है अली बाबू वो बिल्कुल नहीं खाएँगे। और हरा धनिया और ये थोड़ा सा मेथी जो है वो भी कट कर लूँगी, तो इतना काफ़ी होगा मेथी के पराठे के लिए। और भी मेथी होता तो सही होता, तो मेथी फ्रेश ही यूज कर लें। हरा जो लीव्स होता है ना गाइस, एक दो दिन में यूज़ कर ले तो बहुत ही सही रहता है।
सो गाइस तो चलिए आटा जो है मेथी के पराठे के लिए लगा लेते हैं। तो इसमें आटा मैं ले ली हूँ, आप जितना मतलब अपने फैमिली के हिसाब से लें। और इसमें सॉल्ट डाल दी हूँ, अजवाइन डाल रही हूँ और मंगरेला डालूँगी और थोड़ा सा ऑयल डालूँगी दो तीन चम्मच। और बस इसको अच्छे से मिक्स करके उसके बाद से जो भी मेथी वगैरह जो मैं कट की हूँ वो सब डाल दूँगी। तो इस तरह से बहुत ही ज़्यादा ऑयल इसमें नहीं डालेंगे, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा ऑयल डाल दे ऑयली ऑयली पराठा हो जाए। तो थोड़ा ही मैं दो तीन चम्मच ही ऑयल डाली हूँ। बस इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ऑयल को। थोड़ा सा माइन देना होता है तो थोड़ा सा पराठा आपका फ्लफ़ी बनता है। अगर आप ऑयल नहीं डालना चाहते तो ऑयल की जगह आप यहाँ पे दही डालें, ऑयल स्किप कर दें। यहाँ पे एक मिर्ची और ये हरा लहसुन, हरा मेथी, हरा धनिया, ये सारा कुछ हरा हरा डाल देंगे। और ठंड में काफ़ी मज़े होते हैं गाइस, हरे हरे जो वेजिटेबल मिलते हैं ना, इस तरह से गर्मियाँ में, गर्मियों में बिल्कुल भी ये वेजिटेबल हम लोग को मिलता ही नहीं है सच में। तो ठंड के काफ़ी मज़े होते हैं, ठंड तो होते ही है, ठंड से तो कड़कड़ाहट, ठंड से हम लोग की हालत तो ख़राब होती है, पर सब्जियाँ बहुत सारी मिलती हैं। और थोड़ा सा हल्दी डाल के इसमें हाफ टेबल स्पून मिक्स करके और आटा लगा लेंगे, जैसे नॉर्मल आटा लगाते हैं रोटी का वैसे ही फटाफट से। तो ठंड में ऐसे मेथी के पराठे, गोभी के पराठे, आलू के पराठे, मूली के पराठे, जितने भी पराठे हैं, कैबेज के पराठे, सारे पराठे बना लें और सारे मतलब पराठे बनाएँ, अपने घर वालों को खिलाएँ और बहुत हेल्दी भी होता है गाइस। तो चलिए फटाफट से हम पराठे जो है सेक लेते हैं, क्योंकि रात का डिनर है, जल्दी जल्दी बन जाएगा तो बेस्ट होगा, क्योंकि बिग बॉस शुरू हो जाएगा <laughs> नहीं तो उससे पहले ही मैं सारा कुछ बना लेती हूँ। तो फटाक से इसको रोटी जैसे बेलते हैं वैसे बेल लेना है, फटाफट से इसको अच्छे से सेक लेना है। घी, ऑयल, बटर जो भी आप लगा के सेकना चाहते हैं उससे आप सेक सकते हैं। तो बस धीमे धीमे आंच पे, मीडियम स्लो गैस पे इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक पराठे को घी लगा लगा के सेके और ठंड में घी के पराठे खाएं और बिल्कुल सेहतमंद रहें गाइस। और ठंड में सारे पराठे जो भी होते हैं ना, आप अपने घर वाले घर वाली से बनवाएं और खाएं। आप अपने घर वाले को खिलाएंगे तो तारीफ़ ही तारीफ़ पाएंगे गाइस। देखिए बिल्कुल चारों तरफ से मैं साइड साइड से भी अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसको तल लेती हूँ। बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हमारा पराठा रेडी, ऊपर से ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट पराठा बन के नरम एकदम रेडी होता है।
तो बहुत टेस्टी बना था, सच में बच्चे लोग को बहुत पसंद आया था, इतना पसंद आया था, बच्चे बोले थे, डेली ऐसे ही बनाया करो मम्मा। तो उन लोग को बहुत पसंद आया। वैसे वो ग्रीन ग्रीन देख के खाते नहीं हैं, पर अब थोड़ा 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 मैं, बच्चे लोग क्या है ना, आदत लगना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं सारा कुछ जो भी होता है ना, सब कुछ खिलाने का कोशिश करती हूँ, जैसे भी वो खाएँ मतलब कोशिश करती हूँ कि बच्चे लोग थोड़ा ग्रीन वेजिटेबल जो है उन लोग के बॉडी के अंदर जाए। ऐसे तो खाते नहीं हैं कोई भी बच्चे मतलब बहुत मुश्किल से खाते हैं मेरे बच्चे तो। और यहाँ पे साथ में हरा धनिया का चटनी बनाई हूँ और बस साग जो हमारा बना था वो। तो आज का डिनर कुछ यही है, ये नीचे के लिए जा रहा है सासू माँ के लिए। और उसके बाद से हम लोग भी खाएँगे, हस्बैंड जी भी हैं नहीं तो वो जब भी आएँगे तो उनके लिए गर्मा गर्म पराठा मैं सेकूँगी, जब भी आए, लेट ही आते थोड़ा रात में, तो जब भी आएँगे तभी मैं सेक के उनको दूँगी। अभी इनके लिए मैं फिर से रात में अभी रात का दस बज रहा, बच्चे लोगों को खिला के मैं सुला दी हूँ, मैं भी खाना खा ली हूँ, बस हस्बैंड जी के लिए पराठे जो है मेथी के वो सेक रही हूँ, ठीक है। अभी सिंक में वहाँ कुछ बर्तन पड़े हुए हैं वो भी धुलना है मुझे, बाकी ये सब टिफ़िन वगैरह मैं धुल दी हूँ। तो कुछ ऐसा है, बाबू के लिए दूध भी बना ली हूँ। तो हम लोग का लंच वगैरह हो गया और यहाँ पे देखिए मेरा पीनट चिक्की और बच्चे लोग के लिए टैडी बिस्किट जो होता है वो बहुत ही उन लोग को पसंद है। तो अभी एक मैं चिक्की लूँगी और बिग बॉस हमारा स्टार्ट हो गया है तो बस वही मैं देखूँगी। और नाइट में मेरा यही काम होता है, बच्चे लोग को जल्दी सुला देती हूँ खाना वगैरह खिला के और आराम से सुकून से बैठ के बिग बॉस देखती हूँ पूरा जब तक चलेगा। अगर जो भी छूट जाता है मतलब पीछे का तो वो मैं फिर से दोबारा देख लेती हूँ उसी वक्त, रात में ही बारह बजे फिर से स्टार्ट हो जाता है। तो कुछ ऐसे हमारा दिन निकलता है ठंड में और मिलते हैं नेक्स्ट डे आपको। तो ये नेक्स्ट डे की क्लिप है गाइस, यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ दही। मैं पॉट में कैस्ट्रॉल में ऐसे जमाती हूँ दही, बहुत ही अच्छे से थिक दही जमता है। ठंड में आप ऐसे ही दही जमाएं तो बहुत ही कभी आपके साथ शेयर करूँगी कैसे जमाते हैं। और यहाँ पे हमारा आटा जो है पिस के आ चुका है और धूप भी अच्छी खासी निकल चुकी है और ब्रेकफास्ट हम लोग का हो चुका है। तो ये चावल का आटा जो मैं सुखाई थी आप लोग देखे होंगे, तो वही चावल का आटा ये मैं डब्बे में डाल के रख रही हूँ और बाकी जो बच जाएगा वो बाजी के यहाँ भेज दूँगी। तो चलिए फटाफट से ये सब मैं लगा देती हूँ। जो भी हमारा काम है वो सब धीरे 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 करना होता है, ठंड हो या। सो गाइस आज है फ्राइडे और फ्राइडे के दिन देखिए इतना सारा गोश्त हस्बैंड जी ला के रख दिए हैं। <laughs> दो चार दिन आराम से चलता रहेगा। तो अभी सबको मैं कट की हूँ, इसको छोटे छोटे टुकड़े में, ये बीफ का गोश्त है तो छोटे छोटे टुकड़े में इसका कीमा बना के रख दूँगी। हाँ और बस ये अभी बना लूँगी, ये कल जब जब दिल करेगा तब। बाकी ये कीमा बनाने के लिए जो गोश्त निकालते हैं, कट करते हैं ना, तो उसमें से ये सब निकलता है एक्स्ट्रा, तो वो भी मैं रखती हूँ, वेस्ट नहीं करती, फेंकती नहीं है उसको। तो इस साइड का जो भी होता है ये पीसने में बहुत प्रॉब्लम होता है मशीन में, तो इसीलिए इसको अलग रखती हूँ, इसको भी बॉयल कर देती हूँ और जब गोश्त गोली कीमा कुछ भी बनाती हूँ उसमें ऐड कर देती हूँ। तो ये था हमारा कटिंग हो गया है, अभी इसको धुल के और सबको ड्रेन करके अच्छे से पानी करके तब फ्रीज़र में रखूँगी। तो चलिए ये सब भी कर लेते हैं।
ये सब मैं जुत्ता भी गया
अली का न्यू गाड़ी है ना अली? <laughs> अली लेके आए हैं। और मेरे यहाँ पे हाथ भी कट गया गाइस,
मम्मी आप गई थी नीचे।
हाथ कट गया मेरा अली।
मेरा मोबाइल ही साथ से छू लिया।
इस हाथ से अली खुश है। कहाँ से लाया गाड़ी अली? गाड़ी कहाँ से लाए?
सानिया से।
सानिया नहीं थोड़ी, आसिया अन्नी। आसिया अन्नी को thank you बोले हैं?
ऐसे है। हाँ?
Thank you बोले हैं आसिया अन्नी को?
आई गया का तो नहीं पूछा है।
अब पहले बोल, आसिया अन्नी को thank you नहीं बोले हैं?
बोला।
नेक्स्ट बार बोल दीजिएगा, जाइएगा तो, ठीक है।
ठीक है।
तो हाथ कट गया तो इस वजह से काम तो रुकेगा नहीं, काम तो करना ही है गाइस, चाहे जिस भी कंडीशन में आप हो काम तो करना होता है। ये दो गोश्त मैं धुल ली थी और बीच में मेरा हाथ वगैरह कट गया तो इस वजह से थोड़ा काम जो है रुक गया। प्याज कट कर रही थी ना, उसमें चाकू से ही लग गया था, तो ज़्यादा नहीं थोड़ा ही कटा है। और बस यहाँ पे ये जो मुझे कीमा बनाना है जिसका गोश्त का, उसको भी मैं धुल के ही ऐसे तब उसका कीमा बना दी, धुल के रख दूँगी। कल इसका कीमा मैं पीसूँगी, आज नहीं। बिल्कुल भीगा हुआ गोश्त आप मिक्सी में डाल के ना पीसे, वरना आपका मिक्सी जो है ना तुरंत ख़राब हो जाएगा, एक ही दिन में तुरंत ख़राब हो जाएगा, पीसा भी नहीं जाएगा और मिक्सी भी ख़राब हो जाएगा। इसीलिए मैं गोश्त को कल तक के लिए छोड़ दूँगी, ऐसे ही ड्रेन होता रहेगा, छन्नी में ही रख के रखती हूँ। तो उसके बाद कल ही मैं पीसूँगी। तो गोश्त हमारा बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो जाता है फ्रिज में। और सिंक को भी मैं थोड़ा बहुत धुल देती हूँ, गोश्त वगैरह धुली हूँ तो थोड़ा सा स्मेल वगैरह होगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे काम होते हैं, तो इसलिए मैं सिंक को तुरंत ही तुरंत कुछ भी धुलूँ, बर्तन धुलूँ या कुछ भी धुलूँ, तुरंत ही तुरंत सिंक को धुल देती हूँ। इस तरह से आपका सिंक जो है हमेशा चमचमाता रहता है। ठंड हो गर्मी हो कोई सा भी मौसम है, काम तो आपको करना ही है। ऐसा नहीं है ठंड है तो काम नहीं कर सकते हैं चाहे कुछ भी। तो प्याज ही छिलने में मेरी जो है हाथ कट गई थी, तो चलिए फटाफट से प्याज भी धुल लेते हैं, फिर कट करके गोश्त बनाते हैं। और पता है गोश्त बनाने का कोई फ़ायदा नहीं हो, बच्चे तो खाएंगे नहीं। और हस्बैंड जी मतलब उनको जाना था बहुत ही अर्जेंट में और उन, उनको जाना है तो वो चले भी गए, गोश्त वगैरह वैसे ही बना के रखा रह गया। तो बस आएंगे तो रात में ही खाएंगे। और चावल वगैरह भी मैं काफ़ी ज़्यादा बना दी थी, दाल चावल मैं ऐसे बना ली थी। तो देखते हैं क्या होता है पूरे दिन भर। तो भी हस्बैंड जी ये शाम का टाइम है, ये आ गए हैं। देखिए मतलब गाँव साइड में गए थे तो वो ये वहाँ से ईख लेके आए हैं। तो अभी छील छील के हम सबको देंगे क्योंकि मुझे भी छीलने नहीं आता ईख और बच्चे तो अभी छोटे हैं तो उन लोग से छीला भी नहीं जाएगा। तो छील छील के सबको दे रहे हैं खाने के लिए। वैसे आज फ्राइडे था तो हम लोग धूप हुआ था तो सारे लोग नहाने में और मतलब पूरे घर की क्लीनिंग करने में ही मैं पूरे दिन बिज़ी थी, इसलिए मैं कैमरा ऑन ही नहीं की। देखिए सबको दे रहे हैं, मेरे भी हैंड में सबको दे रहे हैं। थोड़ा थोड़ा मैं थोड़ा वही, थोड़ा ही खाऊँगी, ज़्यादा नहीं खाऊँगी। अली यहाँ देखने में लगे, अली कैसे बन रहा है पॉपकॉर्न? <laughs> पॉपकॉर्न कैसे बन रहा है अली देख रहा है।
कूद कूद के।
हाँ। हट बट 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 कूद कूद के बनता है। अली मज़ा आ रहा है देखने में पॉपकॉर्न। हम्म डर लग रहा है क्या? पॉपकॉर्न देख रहा है लोग कैसे बन रहे हैं सब लोग। चलो उतना गैस के करीब नहीं जाया जाता। सो गाइस तो मैं बताई थी राइस भी काफ़ी ज़्यादा मैं बना दी थी हस्बैंड जी थे नहीं, पूरे दिन भर वो खाना भी नहीं खाए तो शाम में पॉपकॉर्न वगैरह बनाई, चाय वगैरह तो वही बस खाए थे, खाना वगैरह नहीं खाए, बोले एक ही बार रात में ही खाऊंगा। तो यहाँ पे चावल काफ़ी ज़्यादा वेस्ट हो जाता तो इसको मैं अच्छे से फ्राई कर दे रही हूँ, फ्राई राइस बना रही हूँ। और यहाँ पे ऑयल में ज़ीरा और प्याज, हरी मिर्च, गाजर, मटर, ये सब जो भी वेजिटेबल है वही मैं ऐड करूँगी। और ये सब डाल के गाजर मटर वाला जो फ्राई राइस होता है काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। और यहाँ पे सॉल्ट डालूँगी और थोड़ा सा गरम मसाला डालें या बिरयानी मसाला या फिर मिक्स वेजिटेबल मसाला आता है या फिर किचन किंग मसाला, इन सब की जगह मतलब चार ऑप्शन दी हूँ, चारों में से कोई सा भी मसाला ऐड करें। फ्राइड राइस में बहुत टेस्टी लगता है, मुझे तो पर्सनली काफ़ी पसंद है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा गरम मसाला ऐड की हूँ और बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसमें राइस ऐड कर देंगे। तो बहुत टेस्टी बनता है। और फ्राई करने के बाद फिर अभी मुझे रोटियाँ भी बनानी है रात के लिए। तो बच्चे जो हैं मेरे रोटी खाएँगे, ये बिल्कुल भी नहीं खाएँगे। सुमैया को खाना होगा थोड़ा बहुत खा लेगी, ऐसी तहरीन ये सब खाती नहीं है, ग्रीन ग्रीन देख के ये मटर वगैरह। तो बहुत प्रॉब्लम होता है गाइस इस तरह से अगर आपका दिल भी होता है तो बच्चे लोग के लिए मतलब थोड़ा थोड़ा मैं डांट के बोल के ऐसे थोड़ा थोड़ा कोशिश करती हूँ खिलाने का। ऐसा नहीं है कि नहीं खाते तो फिर छोड़ देती हूँ, नहीं डांट डांट के ज़बरदस्ती ही खिलाती हूँ, थोड़ा थोड़ा खिला देती हूँ। और बस देखिए कितना यम्मी लग रहा है ना, आप लोग भी फ्राई करें, इसमें अंडे भी डाल सकते हैं।
तो बस
ऐसे मैं कुछ फ्राई करती हूँ अलग अलग तरीके से, ऐसा नहीं कि same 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 day same day हमेशा ऐसे ही एक ही तरह का खाना खा के हर इंसान बोर हो जाता है, तो इसीलिए अलग अलग तरीके से बनाते रहें।
राइस को फ्राई करने के बाद यहाँ पे फ्राई हो गया है और यहाँ पे अभी मैं रोटियाँ भी बनाने लगी हूँ गाइस, ठीक है।
तो दूसरे दिन का कुछ दिन ऐसा था तो आपको ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताया करिएगा गाइस। प्लीज़ कमेंट करें, आप लोग कमेंट करना बंद कर दिए, शायद मेरी वीडियो आप लोग को पसंद नहीं आ रही है, जो भी है, जो भी रीज़न आप लोग बताइएगा। और यहीं पे वीडियो का एंड करती हूँ मैं। ब्लॉग काफ़ी लंबा हो गया है, फिर नाइट हो गया, अभी बच्चे वगैरह सो गए हैं। तब की ये क्लिप है और आज फ्राइडे था वैसे। और बस फ्राइडे का दिन काफ़ी ज़्यादा काम भी पड़ गया था मुझे और हस्बैंड जी देखिए इतना सारा गाजर लाए थे क्योंकि सुमैया तरीन का एग्ज़ाम में अच्छा रिज़ल्ट आया, इस वजह से उन लोगों को गाजर का हलवा खाना था, फरमाइश था। तो अभी मैं गाजर को कुछ भी नहीं करने वाली क्योंकि काफ़ी रात हो गया, कम से कम लगभग ग्यारह, साढ़े ग्यारह का टाइम हो रहा है। तो इसको मैं रख देती हूँ बालकोनी में, रात भर रहेगा ये ओस में, फ्रिज में तो ये आ नहीं पाएगा क्योंकि काफ़ी सारा गाजर है, तीन से साढ़े तीन किलो तो इसको बालकोनी में रख दूँगी। रात भर ये देख रहे हैं कोहरे पड़ रहे हैं। तो इस तरह से कुछ यहाँ का मौसम है, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा मतलब डाउन चल रहा है गाइस।
तो भी।
जो भी वेजिटेबल आता है मैं ऐसे ही बालकोनी में रख देती हूँ, फ्रिज में नहीं रखती हूँ ठंड में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।